नमस्कार गाईज, उम्हित करते हैं आप बहुत अच्छोंगे, SSE Z 2022 का नोटिफिकेशन साउट हो गया, आप लोग बहुत सारी रिक्वेस्ट कर रहे थे आरकिसर वीडियो बनाईए, तो देखिए कम समयों में क्या-क्या नया चेंजिस हैं, और सबसे बड़ी बात आप अपर रिवीज करेगा, मतब वेकिंसी का अपडेट से नहीं है, तो मैं आपको बताहूं ससी ऐसा कभी करता नहीं है, कितनी नमबराँ वेकंसी होगी यू बात में अपडेट करता है, मैं आपको बता रहा ह favouriteält में से देखिए, पासिब़ नहीं है, और ससी नहीं कहा है, कि 70 000 प्रप्रस एडिशनल वेकिंसी को क्रिएट किया जाएगा पीम और एससी के चेयर में ने भीका है तो कुछ वेकिंसी तो बड़ेगी आपको पॉजिटिव यह मान करके अपनी प्रिप्रेशन को करनी पड़ेगी अब सवाल है कि एक छोटे से वीडियो में मैं आपको बहुत स ले करके count करना है बाकि अगर आप OVC में हो तो तीन साल और add कर लेना और SC ö ST में हो तो जितना kosization आएगा इस डेट से OVC में तीन साल add कर लेना SC और SD में 5 सल और कॉल्विफिकेशन्स अगर आपका है कि इस डेट के पहले अगर आपकी डिग्री अथवा डिप्लोमा कम्प्रीट है तो आप डेफिनेटली आप एलिजिबल हो जो लोग फाइनल वियर में थे उनका जून जुलाई अगस्त में आपका डिग्री कम्प्रीट हो गया तो वह ए प्री अवेंस में OBC के लिए 25 पर से और स्ट के लिए 20 परसें OBC और EWS के लिए बाकी यह देखिए का हर एक डिपार्टमेंट की एज क्रैटेरिया आपको दिया ब्यारो के लिए 30 साल मैं आपको बता दे रहा हूं सेंटर वाटर कमीशन के लिए 32 साल है बाकी सब के लिए 30 स साल और एड कर दो जहां 32 सो वहां पैतिस हो जाएगा जहां पर 30 से वहां पर 33 साल हो जाएगा कुछ नए चेंजेस यह हुए हैं बहुत अच्छी बात ही है कि मिनिस्ट्री आप पोर्ट एंड सिपिंग वाटर वेज यह सारे कुछ नए डिपार्टमेंट्स पोस्ट को क्रि बड़ी बात कि आपको मैं बता दो अगर आपको एलेजिविलिटी कन्फ्यूजन्स लग रहा है तो मैं आपको बता दता हूँ उस पर भी मेरा पॉइंट स्टैंड देखीजीएगा यह रहता है मैं क्लियर कड़ बात करता हूँ आप तो से देखो मैं हमेसा एक बात आलवे इतने सब्सब्सलेंज में होना चाहिए दिखेगा एतनी सितने के बीच में इतने इतने संटीमीटर वेत होना चाहिए यह वड़ीप Hm बता हूँ पिर कॉल्विफिकेसं को लेकर करके अगर आपको कन्फूजन्स है तो मैं आपको बता दूँ देखो ब्यारों में अगर बात करते हैं तो डिगरी जोट नहीं है डिपलोमा के लिए दो साल का एक्सपीरियंस आपका उस फिल्ड में आपको होना चाहिए और बाकी आपको पता प्लानिंग में होना जिए मैं आपको बता रहा हूं फिर उसके बाद देखेंगा यहां पर आपका है इसमें कोई experience की जरुत किसी को भी नहीं है और बाकी आपको जुनियर सेंटर वाटर पावर स्टेशन में आपका डिग्री सेंटर इंजिनरिंग के लिए वेकेंशी है तो इसमें आपका डिप्लोमा मेंशन है बट यहां पर आपको डिग्री भी अलाउड होता है और बाकी इल साही नोटिफिकेशन साहता है तो आपको होती है मैं आपको बताऊं यह सारी है डिरेक्टिट अब कॉलिटी एस्वरेंस में आपका डिप्लोमा में इसके साथ दो साल का experience डिप्लोमा वालों को चाहिए डिग्री के लिए नहीं चाहिए बाकी इसमें देखिएगा आपको य नीचे के साही पोस्ट पे experience की कोई जरूरत नहीं है तो छोटा सब्डेट था और बाकी नम्मर वैकेंसी आपको जैसे भी आएगा अपडेट करेंगे अच्छी वैकेंसी है अभी पॉच्टिव भी आपको प्रिप्रेशन करनी है मैं आपको बताऊं ठीक है और बाकी अगर आपको 16 अगस्त से सुरू होगा तो चाहिए वीडियो के नीचे description में दिंक है प्रॉपर डेडिकेटिट कॉंसेप्ट की ग्लास है डीटेवड वादी आपको questions की भी practice होगी और आपको पीडिया भी मिलेगा और बहुत बट आपको जोईन करने के लिए अगर आपको maximum को सबकुछ कपर हो जाता महापैक में 25 रुपया इसका बैच है महापैक 1000 रुपया और पे करने के बाद मिल जाता है महा सारे बैचेस के लिंक पड़े हुए और योट्यूब पे बहुत बड़ी-बड़ी planning आप लोगों के लिए कर रहे हैं कल उसका announcement हो जाएगा systematic तरीके से आ मैंने आप लोगों के लिए कर दिया है तो थैंक्यू गाइस थैंक्यू वीडियो को लाइक करते हैं आप इस्टिल आपको confusions है कास्ट सर्टिफिकेट से वैबस और तमाम तरह की चीज़े हम आपको बाद में inform करेंगे बट अभी इतना ही help कर सकते हैं जो possible है मेरी तरब से ठीक है थैंक्यू